गर्मी के मौसम में ठंडा तरबूज खाना सभी को पसंद है, लेकिन आज हम tarbooj ki ice cream बना रहे हैं, बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही मज़ेदार। बिना गैस जलाए ये आईसक्रीम बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने तरबूज के टुकड़े कर लिए हैं और इसके जो आ, अंदर का हिस्सा है लाल वाला, वो आईसक्रीम में हम काम में लेंगे। बीज इसके निकाल करके अलग रख देंगे, धो करके सुखा करके आप किसी भी काम में ले सकते हैं इन बीजों को। तरबूज के बीज भी खाने में बहुत हेल्दी रहते हैं। अब यहाँ तरबूज को हम डाल देंगे एक जार में और डालेंगे इसमें fresh cream. आप चाहें तो गाढ़ा दूध भी करके इसमें डाल सकते हैं। मैंने यहाँ क्रीम डाली है और मिल्क मेड। तरबूज भी मीठा है, मिल्क मेड भी मीठा है, तो इसमें अलग से मीठा डालने की कोई ज़रूरत नहीं है हमें, पर्याप्त मीठा है इसमें। और इलायची पाउडर, और अच्छे से हम इसका शेक बना लेंगे। देखिए बहुत ही खूबसूरत कलर है, एकदम ये फ्लफी आईसक्रीम बनने वाली है। तो अब इस बाउल में मैंने डाल दिया, आप चाहें तो किसी भी बर्तन में इसे सेट करने के लिए रख सकते हैं। ऊपर से मैं यहाँ फॉयल पेपर लगा रही हूँ। आप कोई भी प्लास्टिक का, स्टील का डिब्बा या जो भी आईसक्रीम के लिए आपके पास पर्याप्त हो उसे रख सकते हैं। तो अब हम छः से आठ घंटे के लिए इसे फ्रीजर में रख देते हैं। देखा तो बहुत ही अच्छी सी इसमें आईसक्रीम जमी हुई है। और मेरे नाते दिया को तो ये तरबूज की आईसक्रीम बहुत पसंद है, कलर भी इसको बहुत अच्छा लगता है, पीच कलर, पिंक कलर। तो ये आईसक्रीम इस तरह से चाकू से छुड़ा लेनी है और प्लेट में पलट करके इसे हम निकाल देंगे। आप चाहें तो अपने मनचाही पसंद से इसे किसी बाउल में सर्व कर सकते हैं, इसके बॉल बना करके इसे टुकड़ों में काट करके। ऊपर से मैं थोड़े से इसमें पिस्ते डाल रही हूँ। आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स कटिंग डाल सकते हैं और मैं यहाँ कट करके सर्व करूँगी। तो आज की मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी, आईसक्रीम रेसिपी कैसी लगी, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, आज की मेरी ये आईसक्रीम वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आकर के कमेंट ज़रूर करें। तो अगली वीडियो में फिर कुछ नया लेकर के आएंगे, तब तक के लिए नमस्कार।